नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। माइक टाइसन को आया गुस्सा। माइक टाइसन ने फ्लाइट में एक आदमी को पंचेस धर दिए, जिसके बाद वो खुना खून हो गया। माइक टाइसन की ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है। माइक टाइसन जो कि दुनिया के नामी बॉक्सर है, वो एक बार फिर से विवाद में है। आज सोशल मीडिया पर माइक टाइसन के फ्लाइट के अंदर बैठे की एक वीडियो सामने आई, जिसमें पहले तो एक शख्स माइक टाइसन से बात करने की कोशिश करता है, माइक टाइसन की वीडियो लेता है, माइक टाइसन के सीट के पीछे जाकर उनसे बात करने की कोशिश करता है और उसके बाद माइक टाइसन इस लड़के को दे धरते हैं और पंचेस एक के बाद एक लगातार ऐसे देते हैं कि इस लड़के के मुंह से खून तक निकल आ गया। ये वीडियो तब का है जब Mike Tyson jet blue plane से सैन फ्रांसिस्को से फ्लोरिडा जा रहे थे। इसी दौरान माइक टाइसन की पीछे वाली सीट पर एक शख्स बैठा था। ये शख्स माइक टाइसन को देखकर एक्साइट हो गया और माइक टाइसन से सवाल पूछने लगा। माइक टाइसन शांति चाहते थे, उन्होंने इस शख्स को चुप रहने को कहा और डिस्टर्ब नहीं करने को कहा, लेकिन उसके बावजूद ये शख्स रुका नहीं। ये माइक टाइसन की वीडियो बनाने लगा, बार-बार उनकी तरफ इशारे करने लगा और तो और जबरन उनसे बात भी कर रहा था। कई बार समझाने के बाद माइक टाइसन ने अपने आप को बहुत देर तक कंट्रोल भी किया और उसके बाद भी ये शख्स जब नहीं माना तो फाइनली माइक टाइसन अपने असली फॉर्म में आ गए और उन्होंने इस शख्स को दे धरा। वहां पर मौजूद लोगों का कहना है कि जिस शख्स को पंचेस पड़े उस शख्स को ये पंच अपनी गलती से ही पड़े, क्योंकि माइक टाइसन ने बहुत बार इसे समझाया और खुद भी कंट्रोल किया, लेकिन उसके बावजूद ये नहीं माना। तो फाइनली माइक टाइसन का गुस्सा बोल गया और उन्होंने इस आदमी को पंच दे दिए। सोशल मीडिया पर माइक टाइसन की ये वीडियो बहुत वायरल हो रही है। आपको बता दें कि इससे पहले विल स्मिथ की वीडियो सामने आई थी। ऑस्कर्स में उन्होंने क्रिस रॉक को एक थप्पड़ जड़ दिया था, तब जब क्रिस रॉक ने विल स्मिथ की वाइफ पर कमेंट किया था। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल के अपडेट्स को हिंदी में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।